कि हलो एवरी वेलकम्ट टु जैटकें लिए क्या लेके आए हैं आपके लिए क्या बारे में जब तक हम स्लेवसी नहीं पता हो तो हम कैसे पढ़ सकते आपको पता है जैसे अभी तक नोर्ट विए लेकिन नोर्ट शाल में कुछ ना कुछ है यानि जैसे पहले साल में आपके दो सेटर हैं जिनको कम्पलीट करने के लिए यह आपको certificate in bio organic and medicinal chemistry में मिलने वाला है और उसके बाद जब आप second year कर लोगे complete यानि कि third sem और fourth sem फिर आपको diploma in chemical dynamics and analytical techniques में मिलेगा आपको जिनमें से आप chemical dynamics third sem में पढ़ चुके हो इसके बाद आप fourth semester में पढ़ने वाले हो analytical technique दौनों semester को मिला कर आपको एक diploma मिलेगा जिसको बोलेंगे डिप्लोमा इन chemical dynamics and analytical techniques जब आप छट्वा सेमिस्टर complete कर लोगे यानि कि सरी हाँ fifth or sixth semester complete कर लोगे यानि थर्ड है फिर आपको मिलेगा क्या degree in bachelor degree bachelor in science मतलब B.Sc की degree आपको मिल जाएगी चले फिर हम time waste करते हुए अपना आग श्टार्ट करते हैं for Sam का syllabus पहला काम हमारा यह है कि जो हमारी आठ यूनिट है उन आठों यूनिट्स का नाम क्या है और फिर हम जानेंगे उनके अंदर मैटेरिल क्या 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 हमें पढ़ना है चले जान लेते हैं अगर हम बात करें आप से कि सर पहली यूनिट का नाम है अटमिक इस्ट्रक्चर यह यूनिट आपके लिए बहुत आसन रहेगी क्योंकि यह यूनिट कहीं ना कहीं आपने 11-12 में पढ़ी होती है अटमिक इस्ट्रक्चर जिसमें बहुत सिंपल सिंपल सी चीजे आपको दिखाई देने को मिलेंगी अभी जानते हैं क्या क्या पढ़ने वाले उसके बाद है बहुती बहुत यूनिट है जिसका नाम है कैंगे अलिमेंटरी क्वांटं मेकेनिक्स भाही मैं आपको बता दो आप रिजूशिन के बाद चाहिए मास्टर डिग्री करें या फिरада इटी जेंग की प्रिपरिश्ण करें죠 बहुती बहुतती बहुत आपर होते हैं exam point of view से या फिर हम बोल सकते हैं entrance में जो questions आते हैं बहुत ही बहुत ही बहुत ही यूनिट हमारी elementary quantum mechanics और जो लोग PCM से हैं जो आप अगर PCM से हो तो आपके लिए बहुत ही बहुत ही बहुत ही रहेगा अभी से पढ़ना रीजन क्योंकि यह quantum mechanics आपको 5th semester में आपको physics में भी मिलने वाली है इसलिए आप chemistry में अभी से पढ़ लेजिए फोर समिस्टर में हना तो elementary quantum mechanics उसके बाद है आपका क्या molecular spectroscopy भाई इसमें बहुत सारे spectroscopy आप पढ़ोगे rotational होता है रमान spectroscopy होता है वो सारी चीज है इसमें पढ़ने है फिर आपको UV-Visual spectroscopy इसको हम electronic spectroscopy भी कहते हैं फिर आगे आपकी infrared spectroscopy जिसे हम vibrational spectroscopy यानि IR spectroscopy भी कहते हैं और फिर एक और most important topic है that is 1H NMR spectroscopy भाई NMR भी आपको इधर दे रखें उसके बाद है introduction to mass spectrometry भाई सफ्पेक्ट्रméट्री होती है बहुम हम स्प्प्ट्र में स्पmm ale प्रिजम होता है कि स्प Forest Oh P में हम blogs का interaction देखते हैं किसे बी hysterKay साथ वैक कोई हमारा meters सालीड है लिए कोई बी स्पर बहुँобщ के उस निलाप अ यसको को तो मैं आपको बता दूँ किसी भी एंट्रांस पॉंट व्यू से या फिर आगे आप IT जैम की प्रेपरिशन करने वाले हो वहां से MSC करने के लिए पेश्डी करने के लिए तो भाई या फिर आप IT जाल के लिए ऐसा नेट का एकजाम देने वाले सब के लिए यह वाला चीज को आपको जानना है और शी क्यशनक पढ़ना है कि हम इनके unit by सबके lecture यहां करने वाले हैं अगर आप हमसे जुड़ेंगे तो आपको सारी चीज़े मिल जाएगी हम one by one सबके lectures में upload करता हो जाऊँगा बस आपको देखना है अगर आप देखेंगे तो मैं बिल्कुल continuity में सारी चीज़ें कराता जाऊँगा चलिवे काम कर लेते हैं अब हम यह जान लेते हैं जैसे कि Atomic Structure है तो Atomic Structure में आपका क्या-क्या material हमें पढ़ना है चलिवे हम यहां पर बात करते हैं अपना यह जैसे यहां पर दिखाया रखाए हैं फर्स्ट यह में सर्टिफिक्न बायो और अर्टिशनल के मिस्ट्री है और जिसके हमें बात करनी है, ठीकिंगी है अब भी जैसे यहां पर भी है इसको को भी दीख सकते हैं डेखिए यहां पर यह quantum mechanics यह आपके semester है second, third, fourth fourth, fourth semester आपको जानना है quantum mechanics and analytical technique यह आपके 8 unit आपको दे रखे जो मैंने अभी अभी आपको होता है अपना वर्क जिसको हमें जानना है और वो है अपना क्या स्लेवस और उसके अंदर की डिटेल्स के वारे में थिए ना तो यह है वह हमारा हरो सेमिस्टर-4ührtical जो ञांव उनेवाला उसका नाम है कॉंटम मेंकिनिक्स एंड अनलाइक्कल टेखिनिक्स ठीकर डीएग अभी हम बात करने वाले इसमें सारी की सारी यूनिक्ट बहुतहीं तरह से इसके बात करेंगे अभी हम यहां पर बात करते हैं जैसे कि यह है हमारी यूनिट फर्स्ट यूनिट वन है और इस सी यूनिट फर्स्ट का नाम है अटमिक स्टक्चर आपको किसी को अगर इसकी शॉट लेना हो तो आप ले सकते हैं मैं इसमें बताने बालों बहुत ही सिंपल सिंपल सी चीज है पहला इसमें एक दिर्खा आइडियन डिव्रॉगली मेटर वे जो पढ़िए व्यूवर आपने पड़ी होगी डिव्रॉगली यह बताते हैं कि वह आपका पार्टिकल नेचर रख लाए या वियव नेचर रख र कि save क्या होती है energy क्या होती है सब कुछ इसके बारे में पढ़ना इंजर है स्वाब प्रॉछन महां मोस्ट ref मल्टिप्लिसिटी रूल यह आपको 11th क्लास का डाटा आपको लग रहा होगा कि जैसे आपने 11th क्लास में किया था वो सारी चीज़ें इसके अंदर पढ़नी है इसके अलाबा जब हम सेकेंड यूनिट की बात करेंगे अव्यूनिटी आपको है यही से आपका क्वांट्ममल की स्टाटमघ की से जा सबक्ते गैस FROM OFF यह बहुति वह ऊश्यूनिट से इसके बार में हम इसके उने होग एक एक लगक्छर में ऊम बनाद Exodus 30 टॉपिक वाइज एक इक टॉपिक को अच्छे से समझेंगे जैसे ब्लैंक बोडी रेडिशन है प्लैंक्स रेडिशन लौ है फोटो एलेक्ट्रिक एफेक्ट है हीट केपेसिटी ऑफ सौलिड है बोगर्स मौडल ऑफ हाइड है इसके बात कॉंटन एफेक्ट है टी प्रोगली हैपोतेसिस है हीजेंट पर अंसंट्रिंटिट्ट है यहाँ पर भी था यहाँ पर बीदा अंतर इतना यहां पर क्वांटम मेकैनिकली इंप्रूब करके देखे हना Hamiltonian operators हैं तो यह सब के बारे में आपको जानना है अभी इसके बाद आगर हम बात करें और क्या भी चले और हम आगे बात करते हैं इसमें और क्या क्या हमें पढ़ना तो यह तो फर्स यूनिट के बात कर लिए हमने सेकंड यूनिट के कुछ आपिक्स के बारे में हमने जान अभी सेकंड यूनिट में कुछ और टॉपिक होंगे तो वो क्या है वो भी जान लेते हैं ज़रा देखिए भी हम पहुंचें यहां पर यह सेकंड यूनिट के बागी के टॉपिक्स क्या है स्रॉनिंजर वेव एक्कुशन दो टाइप के होती है एक होती है टाइम बना है और यह एक और इंपोर्टेंट पार्ट है क्या है पॉस्टुलेट ऑफ क्वांटम मेकेनिक्स के सारे के सारे पॉस्टुलेट्स पढ़ने है और इनकी एप्लिकेशन पढ़नी है जो मोस्ट इंपोर्टेंट है पार्टिकल इन वंडी वॉक्स सिस्टम वन डामेंशन और यह आपको दे रखा स्रोडेंजर वेव एक्रिशन फॉर हाइड जनेटर बस मुझे लगता वंडी वॉक्स सिस्टम ही है और इसके अलावार नहीं है साइध ना सेपरेशन अलग अलग सेपरेट करने हैं आपको हाइड वेप्स के लिए और आपको यह मॉलिकुला और अर्विटल का कंस्ट्रक्शन और लेको रूल यह सब आपको पढ़ना है यह सब चीजें हम धीमे धीमे करके सारी की सारी एक साथ मतलब एक साथ तो नहीं कर सकते लेकिन वन ववई लेक्शर में आपको डालते रहेंगे आपको पस देगना है पर इसमें थोड़ा सा आपका मैथमेटिकल पॉर्शन होता है तो जो लोग PCM से होते हैं उनके लिए तोड़ा सा आसान पड़ता यह वाला सा मिश्टर और जो बाय गुरुप से हैं उनके लिए थोड उनके भात नहीं होती हैं अभी इसके बात कर लेता है उनिट 3 तो यूनिट 3 तड़गी अगर हम बात करना तो यूनिट 3 तड़गी आपकी van dr wrapauptimer yhte 24 इसमना आपको दिया साइस्ट रोटेश्टनल वाइबरेश्ण और रमन यह आपकी थर्ड यूनिट के अन्दर है उ फॉर्थ जूनिट के अंदर आपको दिया है यू वी विजिवल सेक्ट्रोसकूपी जिसको gratr0 निक decorr0 को भी बोल सकते हैं electronic spectroscopy भी कहा जा सकता है तो इन सभी spectroscopy के बारे में यूज करें गया, rotational spectroscopy है यहाँ पर अलग टाइप की wave यूज होती है जिसे हम बोलता है microwave यूज होता है इसके अंदर, vibrational spectroscopy यहाँ पर हमारी IR wave यूज होता है इसको IR spectroscopy भी बोल सकता है यूभी विजबल है यहां पर यूभी लाइट है अल्ट्र वालिट और विजबल लाइट हमारी यूज होती है तो यही सब के बारे में हमें पढ़ना है चलिए आगे और बात कर लेते हैं क्या है गांत जैसे हम यहां पहुंचे अपने फोर्थ के बारे में मीने पढ़ लिया है यह फोर्थ यूडिट में हमें पढ़ना यूभी भी पिजबन इसके बाद अगर हम चलते हैं फिंद्ध यूणिट बहुत ही बैधरी नीट है आपकी फिप्थ यूणिट के केवल आपको एक ही दे रखा that is hydrogen hydrogen की यानि की proton NMR आपको दे रखा जिसको इसलिए 1H NMR को PMR भी का जाता क्योंकि 1H मतलब proton NMR इसको बोलते हैं ठीक ना बहुत ही बहतरी न और इसमें हमारी क्या होती है रेडियो वेव यूज होती है कौनसे होती है रेडियो वेव यूज होती है इतना आपको ध्यान लगना है इसके बारे में तो डेटेल बढ़ना भाई बहुत ही अच्छा और बहतरीन टॉपिक है ठीक है ना चलिए हम आगे बात करते हैं इसके अलाबा यह हमारी फिप्त कौन यह आपकी 6 unit है आप इसका चाहते हैं इसके बाद हम बात करते हैं किसकी भाई 6 के बाद 7 और 8 यह आपकी दे रखें 7 और 8 unit ठीक है यहां भी हम बात कर लेता है वही क्या है unit 7 में आपको दे रखा mass spectrometry यह mass spectrometry के बारे में जाना है और फिर इसके बाद है separation technique यानि solvent extraction कैसे न उनका क्या है classification करो किस किस तरह से निकालेंगे उनके principle efficiency किसमें आपको ज़्यादा separate करने पर जो आपको प्रड़क्ट चाहिए वह आपको कितना amount उसका मिलना है उसकी efficiency क्या है वो सारी चीज़े उसके mechanism क्या extraction करने की हाना solvation kilation बहुत सारे method होते हमारे यह सब के बारे में किनमेटोग्राफी भी पढ़ना बहुत important है क्योंकि यहां से actual में क्या होता है जब लेबरोटरी में वर्क करते हैं तो वहां पर किनमेटोग्राफी को जानने के लिए बहुती बहतरीन चीज़ें आपको मिलती है तो वहां पर जानना आपको चाहिए तो यह प्रक्टिकल व लेक्षे देते रहेंगे और अप हमारे साथ जुड़े रही और आपको इसके जो सारे के सारी चीज़ें उनको 201 लेके चलते रहेंगे तो मुझे लगता है अभी आपको मोटे तोर पर जो स्लेव्च है वह मैं आपको बता दिया अगर आपको पीडिय फोर्म वहां तो